एक समय की बात है, एक छोटा सा गांव था। उस गांव में तीन मित्र रहते थे, ढोलू, भोलू और गोलू। तीनों मित्र खेलने के लिए गांव के बगीचे की ओर जा रहे थे। उसी समय उन तीनों की नज़र एक ज़मीन पर पड़े कागज़ पर पड़ती है, जिसमें कुछ लिखा हुआ था। गोलू उस कागज़ को उठा लेता है और ज़ोर से पढ़ना चालू करता है। कागज़ में लिखा हुआ था कि मेरे पचास रुपये यहाँ कहीं पे गिर गए हैं। मैं एक अंधी और बूढ़ी औरत हूँ। अगर किसी को मिलता है तो मेहरबानी करके यहाँ से थोड़ा आगे मेरी कुटिया है, वहाँ पे मुझे पहुँचा देना। भोलू को ये सुन के बहुत ही दुख होता है कि इस बूढ़ी अम्मा को कितनी परेशानी होती होगी और वो भी अंधी। तीनों मित्रों ने आजू बाजू में पचास रुपये ढूंढने की कोशिश की, परंतु कहीं पे भी नहीं मिले। वो तीनों निराश हो गए कि अब वो बुढ़ी अम्मा को कैसे मदद करेंगे, लेकिन वो कुछ नहीं कर पाते थे और उन लोगों ने खेलने के लिए जाने का सोचा। लेकिन भोलू को बूढ़ी अम्मा पर बहुत ही दया आ रही थी। भोलू को अचानक से कुछ याद आता है, इसलिए वो अपने दोस्तों को बोलता है कि आप खेलने के लिए जाओ, मैं अभी आता हूँ। ऐसा बोल के वह अपने घर वापस गया और अपने पास पड़े पचास रुपये उठा लिए, जो भोलू को उसके नाना ने दिए थे। वो पचास रुपये लेकर भोलू उस अंधी अम्मा की कुटिया की तरफ चलने लगता है। कुटिया पहुंच के देखता है कि अम्मा एक खटिया पे बैठी हुई है। भोलू अम्मा को जाके बोलता है कि अम्मा, मैं भोलू हूँ, मैं आपको आपके पचास रुपये लौटाने आया हूँ। और ऐसा बोलते ही वो पचास रुपये अम्मा के हाथ में देता है। इतना सुनते ही जो बुढ़ी अम्मा थी वो एक परी बन गई और भोलू को बताया कि मैं एक सोन परी हूँ, मैं परीलोक से आई हूँ। मैंने रास्ते में सिर्फ एक लिफाफा ही छोड़ा था, मेरे कोई पैसे नहीं खो गए। मैं इस पृथ्वी पर लोगों में कितनी दया है वो देखने के लिए आई हूँ और मैं तुम्हारे दया भाव से बहुत ही प्रसन्न हुई हूँ। भोलू तो ये सब अपनी नज़र के सामने होता देख कुछ भी बोल नहीं पाता। उसको तो ये सब एक सपना जैसा लगता है कि उनके सामने एक सोन परी खड़ी है।
सोनपरी उसका धन्यवाद करती है और बदले में उसको एक जादुई पेंसिल देती है। और ये कोई मामूली पेंसिल नहीं है, इसे तुम जो भी ड्रॉ करोगे वो सचमुच तुम्हारे सामने आ जाएगा और इससे तुम अपनी ज़रूरियात पूरी कर पाओगे और दूसरों की मदद भी कर पाओगे। भोलू उस पेंसिल को अपने हाथ में ले लेता है और सोनपरी का धन्यवाद करता है। धन्यवाद करते ही सोनपरी गायब हो जाती है और भोलू बहुत ही खुश हो जाता है क्योंकि अब वो इस जादुई पेंसिल से अपनी सारी ज़रूरियातें पूरी कर पाएगा और वो दूसरों को मदद भी कर पाएगा। तो देखा दोस्तों, अगर हम किसी की मदद करते हैं, लोगों के प्रति दया भाव रखते हैं, तो हमें भी बदले में कुछ ना कुछ अच्छा फल मिलता ही है, कभी जल्दी तो कभी देर से, पर।